इस वीडियो में हम दों देखेंगे और जानेंगे कि जो solar panel होता है उसे कैसे चेक करें कि वो कितने watt का है कितने volt का है कितने ampere का क्योंकि actually क्या होता है एक तो solar panel पे ने plate लिखा रहाता है पुरा details कि वो कितने watt का है कितने ampere का कितने volt का अगर कहीं पर किसी solar panel पर नहीं लिखा है या आप चेक करना चाहते है कि इसके reality क्या है जो company ले लिखा है उटना है या नहीं है यह कैसे चेक करेंगे किसी भी solar panel का कि वो कितने वाड का है कितने एंपियर का है और कितने वोल्ट के लिए है इस वीडियो में यहीं देखेंगे जाने के अच्छी तरह से समझेंगे तो जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं हमारे पास तीन solar panel है एक छोटा है एक बड़ा है एक मेडियम है आपका कोई भी साइज हो सकता है छोटा बड़ा कोई इससा भी solar panel है इसे चेक करने के लिए simple सा उपाय होता है इसके back side अगर दे सब solar panel के अंदर हमारा होता है एक negative एक positive दो वायर होता है connection करने के लिए तो जैसे कि अगर आप यहां पर देखेंगे तो इस solar panel का total details से यहां पर लिख दिया गया है कि यह कितने watt का है कितने volt का है कितने ampere का है लेकिन यह लिखा हुआ नहीं है किसी भी कारण हो सकता है कि कई solar panel लगा है बारिस हुआ तो यह क्या होता है यह फट जाता है मिट्यक जाता है पानी के सीम से या किसी भी कारण यह लिखा हुआ है तो भी हम चाहते है कि चेक करें कि यह जो लिखा उया इसमें और reality जो हम च्छेक करते हैं उसमें का कितना फरक आ रहा है यह हम एकितना इस दोनों में हम bolt एमपेर को चेक करने वाले हैं, तो इसके लिए सबसे पहले जो हमारा solar panel होता है, इसको हम इस तरह से कर लेंगे धूप के साइड, यानि इस तरह से कर लिए इस पर धूप लगना चाहिए, तो जैसे कि अभी इसे धूप मिल रहा है, और इस solar panel का हम actual जो और यहां पर आप देखेंगे तो किलेंप मिटर और मल्टी मिटर दोनों हम लिए हुए हैं आपके पास अगर मल्टी मिटर है तो इस मल्टी मिटर में 20 एमपेर तक DC क्रेंट हम चेक कर सकते हैं और किलेंप मिटर में यहां पर 1200 एमपेर तक DC हम चेक कर सकते हैं तो हमरे पास द हम यहां पे इस्तमाल करने वाले हैं और चेक करने वाले हैं किलेंप मीटर से कि कितना हमारा इस समय यह पावर जनरेट करके दे रहा है। इसे चेक करने के लिए बिल्गूल सा उपाय है कि हम यहां पे कि लैम्प मिटर को DC वोल्ट पे सेट किये हैं और Last सब्सक्राइब के कितना है ड्हतना Canary यहले कि अब है हमारा 21 अब है, तो यह clear हो गया कि यहmatle पैनल है हमारा 12 वॉल्ट के लिए है क्योंकि यह रहा है तो वह रहा है तो यहां करिये ammar यह जो solar panel है 12V के लिए है 12V के लिए 23V से ज्यादा आपका generate नहीं करेगा यह हमेशा ध्यान में रखिए जो 36V होता है वो आपका 36V, 40V, 42V, 45V वो 24V solar panel होता है अब इसकी हम यहां पे चेक करेंगे एमपेर यह कितना हमारा current generate कर रहा है सिंपल सा है कि MCA4 connector को आपस में sort कर देंगे अगर यहीं पे हमारा अगर multimeter से हम करते तो इसका पीन जो है जिसते से voltage चेक करते हैं उसी तरह से इसको हम लगा देते हैं एमपेर पे और पीन को हम लगा देते हैं दोनों में लेकिन हम यहां पे किलेंप के थुरू करेंगे तो इसको set करते हैं एमपेर पे और इसके बाद यहां पे देख लेते हैं यह DC है अब इसके बाद देख लेते हैं यहां पे इसका power generation अभी यह हमारा कितना एमपेर बना रहा है चार अभी धूप जो है sunlight है वो कम हो गया है इसलिए हमारा चार बना रहा है अगर अभी जो हमारा चार एमपेर आ रहा है और इस समय हम जानना चाहते हैं कि इस समय हमारा कितना वाट यह solar panel generate कर रहा है तो simple सा हम क्या करेंगे calculator लेंगे और यहां पे हम क्या करेंगे voltage था हमारा 21 इसको multiply कर देंगे जो हमारा एमपेर होता है उससे जैसे 4 है तो 4 से करेंगे तो हमारा 84 वाट अभी generate हमारा है यानि अभी जो solar panel है हमारा 84 वाट पे ही काम कर रहा है क्योंकि sunlight कम है लेकिन point हमारा 20 था या 22 था हम वो 22 भी डाल सकते हैं तो कितना होगा हमारा 4 वाट और बढ़ जाएगा 88.2 हो जाएगा तो जो आपका voltage होता है और जो एम generate कर रहा है अब थोड़ा सा यहां पे धूप जादा आ गया है अब चेक करते हैं तो यहां पे एमपेर हमारा current हमारा 10.23 बावन आ रहा है तो इसको 10 मान लेते हैं voltage हमारा कितना था 21 था 21 यानि 21 था लेकिन जब load पड़ता है तो यह drop भी होता है वो कितना होता है अभी मैं आ पर मान लेते हैं 10 अब इसको क्या करेंगे बराबर हो गया हमारा 210 वाट लेकिन ऐसा नहीं होता है अब हर company में जो power loss का है अलग अलग होता है किसी का 10% होता है किसी का 20% किसी का 15% क्योंकि जो sale जोड़ा जाता है solar panel की वो किसी साब से जोड़ा गया उसके ओपर depend करता है हम य इसके बाद कर देते हैं यहां पर percentage तो यह हमारा 178.5 वाट यह अभी solar panel हमारा generate कर रहा है यह होता है actual और राइट अब यहां पर हम बात करते हैं जो MPR होता है MPR का क्या मतलब है अगर 10 एंपर generate कर रहा है कोई solar panel तो समझे एक घंटे तक वो continue अगर 10 एंपर देता है तो किसी 250 एच की बैटरी है तो वहां पर आपको 10 एंपर अगर आपका solar panel दे रहा है तो 15 गंटे में चार्ज करेगा अगर आप चाहता है नहीं हमारे याद धूप 10 गंटा रहता है 8 गंटा रहता है तो फिर solar panel की wattage बढ़ाईए MPR बढ़ेगा तो फिर वो चार्ज होगा इसके उप